इस वीडियो में जो हम मैच कवर करेंगे वो होगा प्रीमियर लीग का फुटबॉल मैच, जो खेला जाएगा लिवरपूल एफसी और मैनचेस्टर सिटी के बीच में। तो दोनों टीम में से आज के मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर हम डिटेल्स में चर्चा करेंगे। और ये टॉपिक भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी और किन ग्यारह प्लेयर्स को आज के मैच में लेकर चलना है और उन्हीं ग्यारह में से किसको कैप्टन देना है और किसको वाइस कैप्टन देना है। ये जो सारी जानकारी रहेंगी वो आपको इसी वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दी जाएंगी। आप वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट देखना, बीच में बिल्कुल भी स्किप मत करना। ओके, तो दोस्त अब हम इस मैच में ये जान लेते हैं कि कौन सी टीम ये मैच अपने होम ग्राउंड में खेलेगी। तो दोस्त लिवरपूल की जो टीम है वो आज का मैच अपने होम ग्राउंड में खेलेगी। वहीं पर बात करें मैनचेस्टर सिटी इस मैच में एक अवे टीम होने वाली है। तो होम और अवे में क्या फ़र्क होता है? देखो, जो टीम अपना होम ग्राउंड मैच खेलती है तो बीस परसेंट चांसेस तो फुटबॉल में यहीं पर बन जाते हैं मैच को विन करने का। और वैसे भी ये दोनों टीमें जब भी अपने होम में खेलती हैं तो अधिकतर चांस उस टीम के मैच को विन करने के होते हैं जो अपने होम में खेलती है। आज के मैच में क्या आपको लगता है कि हालांड गोल मारेगा? क्या आपको लगता है कि मोहम्मद सलाह गोल मारेगा? ये जो सारी जानकारी रहेंगी ये आपको लगता होगा, लेकिन मैं आपको एग्जाम्पल के साथ विद स्टेट के साथ ये चीज़ दिखाऊंगा कि कौन सी टीम कितने गोल करके मैच को जीतेगी और कौन सा प्लेयर का गोल आएगा, ये सारी जानकारी दूंगा। लेकिन ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन कैसे तैयार करना है आज के मैच में वो भी आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। बस आपको वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट देखना है। और हाँ दोस्त, मैच का प्रेडिक्शन क्या होगा, अगर मैं आपको बोल दूँ कि यार इस मैच में ना ये टीम इतना गोल करके मैच जीतेगी, तब आपको लगेगा कि नहीं यार ये तुक्का वाली बात हो गई। लेकिन मैं आपको विद स्टैट्स के साथ आपको ये इन्फॉर्मेशन दूंगा कि इस मैच में कौन सी टीम कितना गोल करके जीतेगी, तब आपको यकीन भी होगा। ओके, तो चलिए अब हम सबसे पहले इन दोनों टीम की ना जो टेबल है उस पर नज़र डालते हैं। प्रीमियर लीग की पॉइंट टेबल के बारे में अगर हम बात करें तो लिवरपूल एफसी इस लीग की सेकंड बेस्ट टीम है फिलहाल टाइम पर, और मैनचेस्टर सिटी इस लीग की थर्ड बेस्ट टीम है। तो दोनों टीमें इस लीग में टॉप पर ही है। लिवरपूल ने इस लीग में सत्ताईस मैच खेले हैं, सत्ताईस मैच से उन्नीस मैच जीते हैं, छः मैच ड्रॉ खेले हैं, दो मैच हारे हैं। अटैकिंग गेम देखा जाए तो इसने चौंसठ गोल स्कोर किए हैं, डिफेंसिव गेम देखा जाए तो पच्चीस गोल कंसीड किए हैं और अब तक इस टीम ने तिरसठ पॉइंट हासिल किए हैं। ओके, तो परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है। और बात करें मैनचेस्टर सिटी के बारे में तो मैनचेस्टर सिटी ने इस लीग में सत्ताईस मैच खेले हैं, सत्ताईस में से उन्नीस जीते हैं, पाँच ड्रॉ खेले हैं, तीन हारे हैं, बासठ गोल किए हैं डिफेंस से, सत्ताईस गोल कंसीड किए हैं और इस टीम को पॉइंट हुए हैं बासठ। तो दोस्त देखा जाए तो दोनों टीम का जो पॉइंट है उसमें एक पॉइंट का डिफरेंस है और जो टीम आज का मैच जीतेगी वो इस लीग की टॉप बेस्ट टीम रहेगी। क्यों? देखो यहाँ पर आर्सेनल की जो पॉइंट हैं वो चौंसठ हैं, तो दोनों अगर मान लो कि लिवरपूल इस मैच में दो पॉइंट हासिल कर जाती है तो लीग की टॉप टेबल टीम कहलाएगी। तो दोनों टीम्स के लिए करो या मरो का मुकाबला है। और हमने देखा है कि लिवरपूल ने अटैक से भी अच्छा खेला, डिफेंस से बेटर खेला और मैनचेस्टर सिटी का भी सेम लाइक परफॉर्मेंस रहा, डिफेंस अटैक काफ़ी शानदार देखने को मिलता है। तो दोस्त अब हम बात करेंगे इन दोनों टीम के बीच में जो हेड टू हेड मैचेस होते हैं उनके बारे में। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन जरूर दूंगा, अगर आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी प्रकार की वीडियो इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, साथ ही में बेल आइकन को ऑन जरूर करना ताकि आपके पास नेक्स्ट मैच की वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना हो। और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करना, क्योंकि यार बहुत मेहनत से एक वीडियो आप तक लाता हूँ, तो आपका भी फर्ज बनता है कि लाइक जरूर करना। और इस मैच की जो फाइनल स्मॉल लीग की और आज के मैच में जो ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन रहेगा वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है ना इसी वीडियो का टॉप के कमेंट में दिया है और वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप वहां से हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन याद रहे सर्च करके ज्वाइन मत करना, क्योंकि सर्च करने पर बहुत सारे फेक चैनल आते हैं और उन सब से बचने का आसान तरीका यही है, जो मैंने लिंक दिया है उसी लिंक पर क्लिक करके आप टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो। ओके, तो चलिए अब हम टॉपिक पर बात करेंगे। तो सबसे पहले इन दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस के बारे में बात करें तो इन दोनों टीम के बीच में लास्ट छः हेड टू हेड मैच एक दूसरे के सामने खेले गए और छः में से तीन मैच लिवरपूल ने जीते हैं, एक मैच ड्रॉ खेला है और दो मैच यहां पर लिवरपूल ने मैनचेस्टर सिटी के सामने हारे भी हैं। अटैकिंग गेम देखें तो लिवरपूल का सिटी के सामने 1.8 का है और डिफेंसिव गेम देखें तो 1.8 का है। मतलब अब तक दोनों टीम की तरफ से रिजल्ट हमें 50-50 देखने को मिलता है। अब हम बात करें जो पिछला मैच दोनों टीम के बीच में खेला गया था वो मैच ड्रॉ गया था, वो मैच दोनों टीम ने अटैकिंग ड्रॉ पर ख़त्म किया, लेकिन उस मैच को मैनचेस्टर सिटी ने अपने होम ग्राउंड में खेला है और वहां पर भी सिटी जीत नहीं पाई 2023 में। ओके, अब हम बात करें सेकंड मैच हुआ था मैनचेस्टर सिटी ने लिवरपूल के सामने अपने होम ग्राउंड में खेला था, उस मैच में 4-1 से सिटी जीत गई, लेकिन याद रहे अपने होम में खेला था किसने, मैनचेस्टर सिटी ने। और उससे पिछले मुकाबले में देखा जाए तो मैनचेस्टर सिटी ने ही इस टीम के सामने जीत हासिल की, लेकिन वो मैच भी मैनचेस्टर सिटी ने 3-2 से जीत लिया, लेकिन अपने होम ग्राउंड में खेला था। तो होम में रिसेंट के तीन मैचेस में सिटी ने काफ़ी अच्छा खेला है, क्योंकि ये तीनों मैच सिटी टीम के होम ग्राउंड में हुए हैं। लेकिन उससे पिछले अगर हम तीन मैच और देखें तो लिवरपूल ने जैसे कि 2022 में मैनचेस्टर सिटी के सामने अपने होम में खेला था, उस मैच को लिवरपूल 1-0 से जीत गई। और एक मैच 2022 में और हुआ था इन दोनों टीम के बीच में, और वो मैच भी लिवरपूल के होम ग्राउंड में हुआ था और उस मैच में भी लिवरपूल जीत गई। और एक मैच मैनचेस्टर सिटी ने अपने होम ग्राउंड में लिवरपूल के सामने ही खेला था और उस मैच को भी लिवरपूल इसके सामने जीत गई। समझ में आया कुछ? देखो कहना का मतलब मेरा ये है कि लिवरपूल की टीम आज के मैच में एक होम टीम है, तो होम टीम का काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज रहेगा। अगर आपको इस मैच में लिवरपूल की टीम जीतती नजर आए तो आप बिल्कुल हैरान मत होना, क्योंकि लिवरपूल का है होम फॉर्म काफ़ी अच्छा है अगेंस्ट मैनचेस्टर सिटी। ओके, तो दोस्त ये चीज़ भी याद रहे, इन दोनों टीम के बीच में जब भी हेड टू हेड मैचेस हुए हैं ना, अभी तक एक भी मैच ऐसा नहीं गया जिसमें लिवरपूल का गोल ना आया हो सिटी के सामने। ये भी एक मतलब एक नॉलेज ना कोई चीज़ नहीं दी, मतलब आपको कोई नहीं बताएगा। आप चाहे तो लास्ट के छः हेड टू हेड मैच इसमें रिकॉर्ड देख सकते हो, लिवरपूल ने ऐसा कौन सा मैच खेला है सिटी के सामने जिसमें गोल नहीं आया, बल्कि सभी मैच में लिवरपूल का गो, गोल आया है। तो एक एडवांटेज तो गोल आने का रहा है, लिवरपूल का अच्छा रिकॉर्ड रहा है सिटी के सामने। दूसरा, लिवरपूल ये मैच अपना होम में खेलेगी तो ये भी काफ़ी बड़ा एडवांटेज है। ओके, और अधिकतर मैच लिवरपूल जब सिटी के सामने खेलते हैं तो अधिकतर मैच लिवरपूल ही जीतती है। तो हेड टू हेड के अनुसार कहीं ना कहीं बेटर टीम देखा जाए तो लिवरपूल की टीम अच्छी देखने को मिलती है। लेकिन हम बात करेंगे दोनों टीम का रीसेंट मैचेस कैसे गए हैं। तो सबसे पहले लिवरपूल के बारे में बात करें तो लिवरपूल के लास्ट के छः मैच पर अगर हम नज़र डालें तो छः के छः मैच लिवरपूल ने जीते हैं। और अटैकिंग गेम इस टीम का तीन गोल पर मैच का है, डिफेंसिव गेम 0.5, मतलब हर दो मैच में एक गोल कंसीड करती है, वरना गोल भी कंसीड नहीं करती और मैच को एक तरफा जीत लेती है। तो काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है लिवरपूल का रिसेंटली। और जो पिछला मैच खेला था यूरोपा लीग में खेला था, लिवरपूल ने फाइव वन से मैच को जीत लिया। और उससे पिछले मुकाबला नॉटिंघम फॉरेस्ट के सामने वन जीरो से जीत लिया, साउथहैम्पटन के सामने थ्री जीरो से जीत लिया। चेल्सी जैसी टीम के सामने एफ ए कप का सॉरी कार्डो कप का फाइनल मैच था, उस मैच में भी लिवरपूल वन जीरो से जीत गई। और बड़े मैचेस में लिवरपूल का रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है, जैसे कि मैंने आपको बताया है। लिवरपूल लूटन टाउन के सामने फोर वन से जीत गए, ब्रेंटफोर्ड के सामने फोर वन से जीत गई। तो कहना का सीधा सा मतलब है कि लिवरपूल का रिसेंट फॉर्म काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है, अटैक से भी और डिफेंस से भी। तो अब हम बात करेंगे सिटी के रिसेंट फॉर्म के बारे में। देखो सिटी के अगर हम रिसेंट फॉर्म देखें तो मैनचेस्टर सिटी ने लास्ट के छः में से पाँच मैच में जीत हासिल की, एक मैच ड्रॉ भी खेला और अभी तक लॉस नहीं किया। अटैकिंग गेम 2.5 का है, डिफेंसिव गेम 0.8 का है। तो ये टीम अटैकिंग गेम काफ़ी अच्छा है इसका भी, लेकिन डिफेंस थोड़ा सा वीक है क्योंकि गोल ये टीम ज़्यादा कंसीड कर देती है। अब जो पिछला मैच खेला है मैनचेस्टर सिटी ने, वो यूएफए चैंपियंस लीग का मैच था, कोपेनहेगन के सामने थ्री वन से मैच को जीत लिया। और यूनाइटेड के सामने खेला था, मैनचेस्टर यूनाइटेड के सामने प्रीमियर लीग में थ्री वन से जीत लिया था। लूटन टाउन के सामने सिक्स वन टू से जीता था, बोर्नमाउथ के सामने वन जीरो से, ब्रेंटफोर्ड के सामने वन जीरो से। उससे पिछले मुकाबला चेल्सी के सामने ये टीम खेली थी और मैच को अटैकिंग ड्रॉ खेली और अपने होम में खेली थी। लेकिन चेल्सी के सामने लिवरपूल खेली थी और वो भी चेल्सी के होम ग्राउंड में लिवरपूल जीती थी। तो कहने का मतलब समझे ना आप कुछ, ओके। तो दोस्त अब हम बात करेंगे इस मैच का प्रेडिक्शन क्या होगा, मतलब कौन सी टीम कितने गोल करके मैच को जीतेगी और इस मैच में कितने गोल हो जाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ना एक लॉजिकली स्कोर लाइन प्रेडिक्शन निकालने का तरीका बताऊंगा। तो मैं इन तीनों फॉर्मेट को एक साथ कंपेयर करूंगा और कंपैरिजन में जो टीम आगे निकल कर आएगी वही टीम आज के मैच की एक फेवरेट टीम रहेगी और उसी के फेवर में हमें अपनी प्रेडिक्शन देनी है। ओके, तो सबसे पहले हम दोनों टीम की पॉइंट टेबल के बारे में बात करेंगे, जैसे कि हम देख चुके हैं दोनों टीम का हेड टू हेड मैचेस के अनुसार कंपेरिजन करेंगे और दोनों टीम का हमने रिसेंट गेम्स भी देखे हैं तो उसके अनुसार दोनों टीम को हम कंपेयर करेंगे, तो तब तीनों फॉर्मेट में दोनों टीम को निकालेंगे। देखो प्रीमियर लीग में सेकंड पोजीशन पर आपको लिवरपूल की टीम देखने को मिलेगी और थर्ड पोजीशन पर आपको मैनचेस्टर सिटी की टीम देखने को मिलेगी। अगर पोजीशन के अनुसार देखा जाए तो हल्की सी फेवरेट टीम लिवरपूल की देखने को मिलती है। ओके, बात करें हेड टू हेड मैचेस के बारे में तो लास्ट के छः हेड टू हेड मैच इन दोनों टीम के बीच में हुए हैं। छः में से सिटी ने दो मैच जीते हैं और लिवरपूल ने एक तीन मैच जीते हैं और एक मैच दोनों टीम के बीच में ड्रॉ खेला गया। तो यहाँ पर किसका फॉर्म अच्छा है? लिवरपूल का, सिटी के अगेंस्ट। ओके, बात करें रिसेंट फॉर्म के बारे में, दोनों टीम का जो रिसेंट मैचेस हुए हैं उन छः मैचेस में अगर देखा जाए तो सिटी ने पाँच ही मैच जीते हैं और लिवरपूल ने छः के छः मैच जीते हैं। अटैक से भी और डिफेंस से भी काफ़ी अच्छा गेम खेला है लिवरपूल की टीम ने, और मैनचेस्टर सिटी अटैकिंग तो अच्छा खेली लेकिन डिफेंस वाइज कहने की वीक देखने को मिली है और इसने गोल कंसीड किए हैं। तो मैं इन तीनों फॉर्मेट में लिवरपूल की टीम को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूं, कहना का सीधा समर्थ अर्थ है मेरा। ओके, तो दोस्त अब बात आती है कि मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होगा, मतलब कौन सी टीम कितना गोल करके मैच को जीतेगी। मुझे लगता है कि लिवरपूल की टीम जिस तरह आजकल अटैकिंग गेम खेल रही है, डिफेंसिव गेम खेल रही है, तो उसके हिसाब से तो लिवरपूल की तरफ से एक गोल तो आएगा ही आएगा मेरे हिसाब से। और मुझे लगता है कि मैनचेस्टर सिटी की टीम भी इस मैच में एटलीस्ट एक गोल तो स्कोर करेगी ही करेगी, क्योंकि दोनों टीम का अटैकिंग गेम काफ़ी बेटर है और मुझे लगता है कि डिफेंस आज मात डिफेंस की मात होगी। तो दोनों तरफ से एक एक गोल के चांसेस हैं, मतलब ये match both team to score होगा। अब इस मैच में इस प्रेडिक्शन को ध्यान में रखते हुए इस मैच में हमें अपनी फैंटेसी टीम को क्रिएट करना। अब टीम में किस प्लेयर को लेना है, टीम में किसको कैप्टन देना, किसको वाइस कैप्टन देना, ये जो सारी जानकारी रहेंगी ये आपको दोनों टीम की जो पॉसिबल लाइनअप है, प्लेयर का जो स्टेट्स है उसका अनुसार दी जाएंगी। तो चलिए सबसे पहले हम लाइनअप पर नज़र डालेंगे, वो लिवरपूल की रहेगी। तो लिवरपूल की फॉर्मेशन आज के मैच में फोर थ्री थ्री के फॉर्मेशन से टीम प्लेइंग इलेवन में खेलेगी और हर एक प्लेयर का जो मैंने स्टेट्स दिखाए हुए ना यहाँ पर मेंशन किए हैं कि कौन से प्लेयर ने टीम के लिए कितना मैच खेले, कितना मैच में स्टार्ट कर चुका है और कौन से प्लेयर हर मैच में जो नब्बे मिनट खेलता है, टीम के लिए गोल भी करता हो, असिस्ट भी करता हो, तो सबका डाटा मैंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। तो सबसे पहले हम बात करें गोल कीपिंग सेक्शन में, कैलेहर एज ए गोलकीपर खेलेगा क्योंकि अलिसन बेकर इस टीम के लिए इंजर्ड है, मतलब वो बाहर है टीम आज के मैच से, तो अलिसन बेकर की काफ़ी कमी खलेगी टीम को क्योंकि वो इस टीम का फर्स्ट चॉइस गोलकीपर है। तो कहीं ना कहीं इस, इस गोलकीपर की वजह से मैनचेस्टर सिटी काफ़ी फ़ायदा उठाएगी इस मैच में। लेकिन कैलेहर का मुझे चांस लग रहा है कि ये आज के मैच में ज़्यादा टेस्ट होगा। ओके, तो इनको इसलिए पिक किया है। कॉनर ब्राडली का रिसेंट फॉर्म मैंने देखा काफ़ी अच्छा, interception tackle off the ball काफ़ी बेहतर है, तो इस फुल बैक को हम जरूर लेकर चलेंगे। वहीं पर बात करें एंड्रयू रॉबर्टसन इस टीम के लिए, ये भी फुल बैक के तौर पर खेलते ना जाएगा क्योंकि ट्रेंट अलेक्जेंडर अर्नोल्ड वो आउट है, मतलब टीम से बाहर है, तो उसकी भी कमी खलेगी। तो ये टीम इंजरी काफ़ी ज़्यादा है इस टीम के पास, कुछ प्लेयर बड़े बड़े प्लेयर्स भी बाहर हैं, तो मैं दोनों फुल बैक को आज के मैच में सजेस्ट करूंगा। विर्जिल वान डिक बड़ा मैच का बड़ा प्लेयर है, जैसे कि कार्डो एफ ए कप का फाइनल मैच था जो, उस मैच में भी इसने गोल स्कोर किया था 95 मिनट में, लेकिन गोल किया था। कहने का मतलब सीधा सा कि ये एक बेहतर सेंटर बैक है, इनको ट्राई करना चाहिए। पास से पॉइंट देगा, इंटरसेप्शन टैकल का भी आएंगे। इब्राहिम कोनाटे है, आज के मैच में मैं इनको नहीं लूँगा। अगर आपको लगता है कि एक तरफा इस मैच को लिवरपूल टीम जीतेगी तब आप क्लीन शीट मेंशन करने के लिए कोनाटे को ट्राई कर सकते हो, लेकिन ग्रैंड लीग यूज करना समोर लीग में सजेस्ट नहीं करूँगा। ओके, अब हम बात करें इस टीम के लिए सेंटर मिडफील्ड के तौर पर देखने मिलेगा अलेक्सिस मार्क एलिस्टर। इस टीम के लिए एक एकमात्र ऐसा प्लेयर है जो बिना गोल के 25-30 पॉइंट देने की क्षमता रखता है। हर मैच में काफ़ी अच्छा खेलता है, पासेस एक्यूरेसी अच्छे है, interception tackle off the ball अच्छा खेलता है। अगर देखा जाए तो पिछले 2-3 मैच में इसका रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी अच्छा, अगर देखा जाए गोल वाइज असिस्ट वाइज तो इसने कंसिस्टेंसी से परफॉर्मेंस किया है, तो मैं इनको सजेस्ट करूंगा। वतारो इंडो है, ये अच्छा प्लेयर है, मैं ये नहीं कहूँगा कि हल्का प्लेयर बहुत बेहतर है, लेकिन फैंटेसी के नज़रिए से इतना बेटर प्लेयर नहीं है, तो हम इसको ड्रॉप करेंगे। डोमिनिक इस टीम की तरफ से जब भी आया, जब से आया काफ़ी अच्छा खेला और मैं इनको भी सजेस्ट करूंगा। Same like Alex Mac Allister, ये भी बेटर प्लेयर है, विदाउट गोल पॉइंट देता, गोल असिस्ट का चांसेस बने रहते हैं, तो हम इनको भी जगह देंगे। वहीं पर बात करें फॉरवर्ड सेक्शन में Mohamed Salah obviously English Premier League का one of the best player है, तो इनको सजेस्ट करेंगे, प्लस में पेनल्टी लेगा तो ऐसे प्लेयर को ड्रॉप नहीं करेंगे। डार्विन नूनेज है, एज ए फॉरवर्ड खेलेगा, लेकिन नब्बे मिनट का कोई कंफर्म नहीं, खेलेगा नहीं खेलेगा, लेकिन अगर आपको लगता है कि ये आ, मतलब सिटी की टीम जल्दी गोल कंसीड नहीं करेगी तब इनको ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि जरूर नहीं कि इसका नब्बे मिनट खेलने को मिले और ये गोल कर जाए। ओके, लुइस डियाज है, बिना गोल के पॉइंट देगा क्योंकि मिडफील्ड लिस्टेड है, तो इसलिए मैं इनको सजेस्ट करूंगा। और वैसे भी रिसेंट फॉर्म लुइस डियाज का काफ़ी अच्छा है, तो लेना बनता है। ओके, लिवरपूल की तरफ से मैं कम से कम पाँच बल्कि छः या सात प्लेयर लेने की कोशिश करूंगा। देखो पहले तो हम इस टीम का गोलकीपर लेंगे, दोनों फुल बैक लेके चलेंगे, एंड्रू रॉबर्टसन और ब्राडली, और उसके बाद में दो सेंटर मिडफील्डर यहाँ से एलेक्सिस मार्क एलिस्टर डोमिनिक। वहीं पर बात करें मोहम्मद सलाह और मैं अपनी टीम में लुइस डियाज। इन सात प्लेयर को अपनी फैंटेसी टीम में मैं लेकर चला हूँ। बाकी इनको मैंने किया है ड्रॉप, क्योंकि मैं लॉजिकली अगर सॉरी हाँ वर्जिल वान डिज को भी लेकर चलेंगे, उस कंडीशन में एक एलिस्टर या डोमिनिक, इन दो में से एक को ड्रॉप करना होगा, वरना हमें लुइस डियाज को लेना होगा, क्योंकि वान डिज को ड्रॉप नहीं कर सकता मैं। भले ही इनका सिलेक्शन ब्राडली रॉबर्टसन का कम हो, लेकिन मैच में आज के मैच में इनका रिकॉर्ड बल्कि परफॉर्मेंस काफ़ी ऑफ रहेगा, इसलिए मैं सजेस्ट करूँगा। ओके, अब हम बात करें प्लेयर का स्टेट्स के बारे में, कैसे आप स्टेट को समझ सकते हो। एग्जाम्पल देता हूँ, डार्विन नुनेज ने टीम के लिए 25 मैच खेले, 16 मैच में स्टार्ट कर चुका। एवरेज देखा जाए तो हर मैच में खेलने का इसका आता है, कभी कभी 70 मिनट, कभी 80 मिनट खेलता है, कभी 90 मिनट भी खेल लेता है। 10 गोल कर चुका है, 7 असिस्ट निकाल चुका है। तो इसी तरह आप हर एक प्लेयर का स्टेट को भी चेकआउट कर सकते हो और स्टेट के बेस पर भी आप प्लेयर को अपनी फैंटेसी टीम में ले सकते हो। ओके, तो चलिए अब हम सिटी की टीम की लाइनअप पर नजर डालते हैं। देखो मैनचेस्टर सिटी की जो टीम है वो आज के मैच में थ्री टू फोर वन के फॉर्मेशन से अधिकतर ये टैक्टिक्स यूज करती है और मुझे लगता है कि इस फॉर्मेशन में किस किस प्लेयर को लेना वो भी बताऊंगा, लेकिन प्लेयर का जो स्टेट्स है वही भी आप चेक कर सकते हो। एडरसन एज ए गोलकीपर खेलेगा, सिटी की टीम में काफ़ी अच्छा डिफेंसिव गेम खेलती है, अटैकिंग गेम भी खेलती है, तो मुझे लगता है कि गोलकीपर आज के मैच में जो रहेगा वो लिवरपूल का बेस्ट रहेगा, क्योंकि अकॉर्डिंग टू डिफेंस मुझे लिवरपूल टीम थोड़ी सी वीक देखने को मिलती है डिफेंस का अकॉर्डिंग, अटैक अभी भी अच्छा है। ओके, तो मैं गोलकीपिंग सेक्शन में एडरसन को ड्रॉप करके चलाऊँ, जो जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं लिवरपूल की तरफ से लिखता हूँ। Nathan Ake, Ruben Dias, Kyle Walker, ये तीन सेंटर बैक हैं जिनका पासेस एक्यूरेसी बहुत शानदार है। प्रीमियर लीग में अगर देखा जाए तो पासेस एक्यूरेसी में ये तीनों प्लेयर्स काफ़ी हद तक आगे आते हैं। पहली चॉइस उस कंडीशन में देखा जाए तो रूबिन डियास है, उसके बाद में आपको नाथन अके देखने मिलेगा। तो देखो रूबिन डियास हेडर में भी काफ़ी अच्छा है, क्योंकि कॉर्नर के जरिए कभी कभी गोल भी स्कोर कर देता है, तो आज के मैच में ट्राई कर सकते हो। लेकिन नाथन एके का जो रिसेंट फॉर्म है वो मुझे काफ़ी लुभाने वाला लगा है, तो मैं इनको इसलिए लेकर चला हूँ। अब हम बात करें वालकर के बारे में, देखो वालकर से इतनी ज़्यादा मैं कभी भी उम्मीद नहीं रखता, मैं हमेशा सीधा ऑन स्ट्रेट बात करता हूँ कि देखो वालकर वो बात अलग है कि पूरी लीग खेलेगा, पूरा सीजन खेलेगा, एक गोल करेगा और उस उस टाइम हमारी टीम में ना रहेगा, ठीक है, वो लॉस मेरा मुझे पसंद है, लेकिन मैं इस बार इसको हर बार पिक कर लूँ और इसकी वजह से लॉस कर जाऊँ, वो लॉस पसंद नहीं मुझे। ओके, तो मैं वालकर ड्रॉप को चलाऊँ, क्योंकि मैं मैंने देखा फैंटेसी नज़र से इतना बेटर प्लेयर नहीं है, टीम के नज़रिए से काफ़ी अच्छा खेलता है। रोड्री इस टीम की तरफ से one of the best player है, अगर दोनों टीम की तरफ से भी देखा जाए तो one of the best player है, आपको रोड्री हर्नांडीज देखने मिलेगा। और सबसे बड़ी खासियत पता है इसकी क्या है, ये ना बड़ा मैच में गोल स्कोर करता है। और आज की टीम में मेरा कैप्टन जो है ना, आपको थोड़ा थोड़ा चौंकाने वाला लगेगा, लेकिन मेरी टीम का कैप्टन भी यही है, क्योंकि मैंने इसको देखा है जितने आज मैच जितना क्लोज जाएगा उसके हिसाब से तो ये बेस्ट है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। मैं इनको लेकर चला हूँ कैप्टन, क्योंकि गोल का भी असिस्ट का भी बिना गोल के पॉइंट तो देगा ही देगा, पैंतीस पॉइंट दे सकता है आज के मैच में, लगभग तीस प्लस पॉइंट तो देगा ही देगा, तो इसलिए मैंने कैप्टन को रखा। जोहन सटोने से सेंटर बैक इस टीम की तरफ से ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूंगा, तो ड्रॉपेबल प्लेयर है आज के मैच में। बात करें अटैकिंग गेम कौन कौन प्लेयर खेलेंगे, फिल फोडेन है, बर्नार्डो सिल्वा है, केविन डी ब्रुयन है और मैटियो कोवासिक इस टीम के लिए सेंटर मिडफील्डर है, जो कि बिना गोल के पॉइंट देगा, गोल असिस्ट का चांसेस कम है, लेकिन नब्बे मिनट कंफर्म नहीं है, तो ड्रॉपेबल है। ओके, अब हम बात करें फिल फोडेन का रिसेंट फॉर्म जिस तरह है उसके हिसाब से हमें फैंटेसी टीम में लेना चाहिए। केविन डी ब्रुयन देखो खेलेगा तो सीधी सी बात है, नब्बे मिनट भी खेलेगा और पॉइंट भी देगा, तो प्लेयर को लेकर चलना है। बर्नार्डो सिल्वा का यह है कि नब्बे मिनट का कोई जरूर नहीं खेले खेले ना खेले, लेकिन ये ऐसा प्लेयर है एक एवरेज टीम के सामने गोल स्कोर कर देता है और कभी कभी तो बड़ा मैच में भी अच्छा खेलता है। जितना मैंने जब से मैं प्रीमियर लीग खेलना शुरू करा हूँ, बल्कि दो हज़ार सत्रह से मैं फुटबॉल फैंटेसी खेलने लगा हूँ और काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस भी हो चुका है, मतलब फैंटेसी टीम देखने का, बनाने का और मैच देखने का, कौन से प्लेयर कैसा गोल असिस्ट आता है उसके नज़रिए से देखा जाए तो कभी-कभी बर्नार्डो सिल्वा का भी बड़ा मैच में रिकॉर्ड अच्छा रहा है, तो ग्रांडली यूज करना। अर्लिंग हालांड ऑब्वियसली इस टीम की तरफ से one of the best player है, क्योंकि अब तक का top highest goal taker Haaland ही है, तो इनको भी जगह अपनी फैंटेसी टीम देंगे। जूलियन अल्वारेज भी खेल सकता है, अगर स्टार्ट करेगा तो उस कंडीशन में मुझे लगता है कि या तो केविन डी ब्रुयन को बाहर जाना होगा या बर्नार्डो सिल्वा को जाना होगा। फिल फोडेन और रोड्री तो खेलेंगे ही खेलेंगे, बाकी कुछ चांसेस और भी हो सकते हैं। ओके, देखो ये टीम जो है, इस टीम की तरफ से हमें किस किस प्लेयर को लेना है, तो पहले हम अपनी टीम में रोड्री लेके चलेंगे, हलांड लेके चलेंगे, फिल फोडेन लेके चलेंगे और मैंने अपनी फैंटेसी टीम में केविन डी ब्रुयन को भी लिया है। पांचों प्लेयर या तो मैं अपनी टीम में रूबिन डियास लूँगा या अपनी टीम में नाथन एके लूँगा, तो मैं अभी के लिए नाथन एके के साथ जाऊँगा। ओके, बाकी प्लेयर का जो स्टेट्स है वो आपके सामने भी, जैसे कि स्टेट इस तरह पढ़ सकते हो। अर्लिंग हालांड ने बीस मैच खेल, बाईस मैच खेले, इक्कीस मैच में स्टार्ट कर चुका, हर मैच में नब्बे मिनट खेलता, अट्ठारह गोल कर चुका, पाँच असिस्ट निकाल चुका। तो इसी प्रकार आप हर एक प्लेयर का आप स्टेट्स को चेकआउट कर सकते हो। केविन डी ब्रुयन के रिकॉर्ड पर आप बिल्कुल भी वो मत करना कि यार अच्छा प्लेयर नहीं है, भले अभी इसने इंजरी से कमबैक किया है और जब से इसने कमबैक किया मैनचेस्टर सिटी के लिए एक बहुत ज़्यादा क्रिएटिव मिडफील्डर बन चुका है। वैसे भी पहले भी था, तो एक गोल चार असिस्ट उन मैचेस में भी निकाल चुका है, तो एक बेटर प्लेयर है, तो इसलिए मैं सजेस्ट करूंगा केविन डी ब्रुयन को। ओके, तो दोस्त हमने दोनों टीम की लाइनअप देखी, लाइनअप के अनुसार प्लेयर को सेलेक्ट किया और उन्हीं प्लेयर्स को अब हमें अपनी फैंटेसी टीम में लेना और टीम का मैच का जो प्रेडिक्शन रखा बोथ साइड टू गोल, तो उसके हिसाब से हमें किस तरह टीम क्रिएट करनी चाहिए। तो चलिए अब टीम पर नज़र डालते हैं। ये मेरी अभी के लिए एक फैंटेसी की टीम है, याद रहे ये कन्फर्म टीम नहीं है, ये एक एक्सपेक्टेड मेरी टीम है। अब क्योंकि लाइनअप में कुछ ना कुछ चेंजेस होंगे तो उसके हिसाब से मैं भी चेंजेस करूंगा। तो कैप्टन अभी के लिए मैंने रोड्री हर्नांडीज को दिया है और वाइस कैप्टन मोहम्मद सलाह को दिया क्योंकि पेनल्टी लेगा और हलांड भी पेनल्टी लेगा, ये चीज़ ये चीज़ याद रहे। अगर आपको हलांड देना तो आप हलांड को वाइस कैप्टन दे सकते हो, लेकिन मैं Kevin De Bruyne, Phil Foden, Mac Allister, Luis Diaz इन सबको लेकर चला हूँ। मैंने अपनी टीम में डिफेंस लिया है विर्जिल वान डिक, रॉबर्टसन, ब्राडली और यहाँ से केलेहर। जैसे कि मैंने आपको जो प्लेयर्स बताए हैं उन्हीं प्लेयर्स पर मैंने ज़्यादा फोकस किया अपनी फैंटेसी की टीम में। तो ये मेरी अभी के लिए टीम है। तो I hope ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्प करेगी एक बेहतरीन फैंटेसी की टीम बनाने में। ग्रैंड लीग चाहे स्मॉल लीग खेलो, लेकिन खेलना, क्योंकि आज के मैच में ग्रैंड लीग विद लॉजिकली खेलना, जो मैंने आपको स्टेट्स बताए हैं किस प्लेयर को किस पोजीशन से लेना है, किसको कैप्टन किसको वाइस कैप्टन देना है, ये सारी जानकारी दी है मैंने। आ, अगर आपने वीडियो को कंप्लीट देखोगे तो हर एक इन्फॉर्मेशन आपको आसानी से समझ में भी आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन जरूर करना, क्योंकि फैंटेसी फुटबॉल आपके लिए ये बेस्ट चैनल है। चाहे तो आपने पूरे यूट्यूब में सर्च करके देख लो फैंटेसी फुटबॉल के लिए, जो कंसिस्टेंसी से वीडियो, टीम्स ये सब कुछ देता है, तो आपके लिए I think second best channel तो आपको ये मिल ही जाएगा। ज़्यादा नहीं कह सकता, बल्कि ज़्यादा मैं बोलूँगा नहीं। तो ये इतना है कि आपके लिए top best channel cricket pod है फैंटेसी फुटबॉल के नज़रिए से। Hope so well in this match. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद।